Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. 9th class की सीरीज़ में हम जो कर रहे थे उसमें हम अगला चैप्टर करते हैं। वैसे चैप्टर नंबर वन है, लेकिन हमने कई चैप्टर और कर लिए हैं, तो ये चैप्टर हम शुरू करते हैं। The name of the chapter is thefuntheyhad. Basically this is a story about the future. और ये स्टोरी है जो राइटर है उसने सरप्राइजिंगली इतना अच्छा गैस किया है कि आने वाले टाइम में स्कूल्स एग्जिस्ट नहीं करेंगे, बुक्स एग्जिस्ट नहीं करेंगे, सिर्फ रोबोटिक टीचर होंगे, हम लर्निंग करेंगे कंप्यूटर्स के थ्रू, वर्चुअल क्लासरूम होंगे, जैसा कि इसमें पिक्चर में दिखाया गया है ये क्लासरूम, और ये बच्चा सीख रहा है, ये रोबोटिक टीचर है, और हम सिर्फ ई टेक्स्ट से सब कुछ सीख पाएँगे। तो ये जो राइटर है इन्होंने लगभग 1951 के अराउंड ये लिखी थी, जब कोई भी मतलब कि आपके पास अपना पर्सनल कंप्यूटर नहीं होता था, उसके अराउंड ये लिखी गई है। और बहुत ही सरप्राइजिंगली है कि कैसे वो मतलब कि इस टाइम को डिस्क्राइब कर सकते हैं अपनी इमेजिनेशन से कि आने वाले टाइम में क्या होगा। तो वो क्या लिखते हैं कि ये कहानी जो है सत्रह मई इक्कीस सौ सत्तावन के को देख के लिखते हैं, इक्कीस सौ सत्तावन में क्या होने वाला है। और ये कहानी मतलब कि 1951 के आसपास लिखी गई है। और वो इतनी अच्छी तरह से फ्यूचर की जो है वो भविष्यवाणी कर रहे हैं। अभी हम इस ईयर में नहीं पहुँचे हैं, लेकिन आज भी हम देखें तो अपने हाथ में जो हमारे पास डिजिटल बुक्स आ गई हैं, सब कुछ आ गई हैं, तो कितना उन्होंने अच्छा अनुमान लगाया है। तो इसमें कहा है कि सत्रह मई इक्कीस सौ सत्तावन का दिन था और जो टॉमी तेरह साल का एक लड़का था उसको अपने घर पर एक बुक मिली, रियल बुक, जो कि बहुत पुरानी थी। उन्होंने कभी असली किताब देखी नहीं थी क्योंकि सब कुछ कंप्यूटर्स के से वो सीखते थे, रोबोटिक टीचर थे। तो उन्होंने क्या कहा कि मतलब ये थोड़ी स्मेल आ रही है इसमें से, बुक में से, और पीले इसके पेज पड़ गए हैं और इसको कागज़ पर कुछ लिखा गया है। वो और उसकी फ्रेंड जो मार्गी थी वो एक साथ उस पुस्तक पुस्तक पर जो है नज़र डालते हैं और मार्गी और टॉमी बहुत हैरान रह जाते हैं कि वो बहुत जो बुक है बहुत अलग है उससे जिसको वो पढ़ते हैं। जो उनकी बुक है उसमें ऐसे वर्ड हैं जो लिखे गए हैं, जो स्क्रीन पर नहीं चलते, और ऐसी जो बुक्स हैं अब नहीं हैं। मार्गी याद करती है कि कैसे उसके दादाजी ने एक बार अपने टाइम में जो बताया था कि हमारे टाइम में जो स्टोरीज़ होती थी वो सारी छपती थी। ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये जो स्टोरी है ये फ्यूचर में लिखी गई है। 1951 में जो राइटर थे उन्होंने 2157 के अराउंड इसको सोचकर लिखा गया है कि आने वाले टाइम में क्या होगा। तो टॉमी और मार्गी उसी टाइम के बच्चे हैं फ्यूचर के, और वो कह रहे हैं कि ये पीले पन्ने वाली थोड़ी बदबूदार बुक है और उनके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है शब्दों को पढ़ना क्योंकि वो सिर्फ स्क्रीन पर पढ़ते हैं। मार्गी थोड़ा सा अपने दादा की बात याद करती है कि कैसे उसके दादाजी उसको बताते थे कि हमारे टाइम में असली टीचर होते थे, स्कूल होता था, कैसे हर चीज़ जो स्टोरी थी वो प्रिंट होती थी।
और मार्गी याद करती है, जो टॉमी है वो इसको बेकार सी मानते हैं क्योंकि उनके पास एक लाख से ज़्यादा किताबें हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और एक के बाद ए, पुस्तक को मतलब कि फेंक देते होंगे, वो ऐसा सोचता है। और टॉमी कहता है कि ये जो किताब है ये तो स्कूल के बारे में है, लेकिन मार्गी तो स्कूल से नफरत करती है और समझ नहीं पा रही है कि कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा, क्योंकि जो टॉमी को बुक मिली थी वो स्कूल के बारे में लिखी गई थी। और जो मार्गी है वो स्कूल से नफ़रत करती थी। स्कूल से नफ़रत इसलिए करती थी क्योंकि जो स्कूल था वो घर, जो आपका उनका बेडरूम था उसके साथ ही एक कमरा था जिसमें गैजेट्स और कंप्यूटर, रोबोटिक टीचर सब कुछ था। तो वो कहीं बाहर नहीं जाते थे, तो वो वहीं पे रोबोटिक टीचर जो था उनको पढ़ाता था, उसी में प्रोग्राम वगैरह फिट होते थे। तो वो स्कूल से नफ़रत करती थी उस रोबोट टीचर से। तो वो सोच रही थी, उसको मुश्किल आ रही थी समझने में कि कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा, क्योंकि उसको अभी पता नहीं है कि पुराने टाइम में स्कूल कैसे होते थे। और वो मतलब बहुत निराश है और क्योंकि उसको जियोग्राफी जो है वो अपने रोबोटिक टीचर से समझने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। और वो जो रोबोटिक टीचर है वो मार्गी को सिखाता भी है, उसको आ, सवाल भी पूछता है उससे और सब कुछ मतलब करता है, लेकिन मार्गी उससे नफ़रत करती है और उसे अपना होमवर्क और जो टेस्ट पेपर है वो बिल्कुल पसंद नहीं होता। और उसकी जो स्कूल के लिए उसकी जो नफ़रत है, उसकी नापसंदगी जो है वो और तेज़ हो गई है, क्योंकि जो उसका मैकेनिकल रोबोट है उसका जो जियोग्राफिकल जो एरिया है, मतलब जियोग्राफिकल नॉलेज है वो इतनी अच्छी नहीं है और उसकी वो बार बार उसका टेस्ट ले रहा है और वो बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है। तो उसकी माँ ने मैकेनिकल जो इंस्पेक्टर होता है उसको दिखाने और जो भी गलतियाँ आ रही हैं रोबोट में उसके लिए उसको भेजा है। और जो इंस्पेक्टर है मैकेनिकल जो वो है वो उसको अलग से ले जाता है रोबोटिक टीचर को और कहता है कि मार्गी जो है वो गलत नहीं है, कि अगर वो ख़राब प्रदर्शन कर रही है वो गलत नहीं है। एक्चुअली जो जियोग्राफी जो वो सिखा रहा है रोबोट वो मतलब कि इतनी तेज़ी से सिखा रहा है कि उस छोटी लड़की के लिए वो बहुत मुश्किल है। और मार्गी उम्मीद कर रही है कि कैसे मतलब कि इसको ठीक किया जाए। और एक घंटे बाद जो है जो इंस्पेक्टर है मार्गी के अकॉर्डिंग, उसकी एज के अकॉर्डिंग उस रोबोटिक टीचर को सेट कर देता है कि अब जो है ये बिल्कुल इसके एज के अकॉर्डिंग ही इसको ज्योग्राफी पढ़ाएगा। इसी बीच क्या होता है, जो टॉमी है जो कि बुक पढ़ रहा है वो मार्गी को क्या बताता है कि जो ये बुक है ये इस स्कूल के बारे में नहीं है जिससे तुम नफरत करती हो, जिसमें मैकेनिकल जो है टीचर हैं, बल्कि यह तो सैकड़ों साल पहले के स्कूलों के बारे में था, बारे में जो बुक है कि जब स्टूडेंट्स के पास एक टीचर होता था, एक ह्यूमन बीइंग टीचर होता था और गर्ल्स और बॉयज़ को पढ़ाते थे, उनको होमवर्क देते थे, उनसे सवाल पूछते थे। स्कूल एक तरह से एक बिल्डिंग होती थी स्कूल की अलग से, एक इमारत होती थी स्कूल की अलग से, जिसमें बच्चे जाते थे और एक ही उम्र के होते थे तो वो एक साथ सीखते थे। ये देखो, ये बैठा है टॉमी और ये मार्गी, ये वो बुक पढ़ रहे हैं और सोच रहे हैं, जैसे जैसे बुक पढ़ रहा है ये मार्गी की इमेजिनेशन बनती जा रही है कि एक टीचर और हम उम्र के बच्चे मतलब कि यहाँ बैठे बैठे होते थे उस टाइम पर। और पहले तो मार्गी को कुछ समझ नहीं आया कि एक जो व्यक्ति है वो टीचर कैसे हो सकता है और कैसे मतलब कि सारे स्टूडेंट्स को एक ही चीज़ कैसे सिखा सकते हैं, क्योंकि उसकी माँ कहती है कि जो एजुकेशन है वो हर एक बच्चे के दिमाग में फिट होनी चाहिए। लेकिन फिर भी वो इस बुक को और ज़्यादा पढ़ना चाहती है। वो आधी किताब भी नहीं पढ़ते कि उसकी माँ उसको याद दिलाती है कि स्कूल का टाइम हो गया है। और मार्गी का स्कूल उसके जो बेडरूम है उसके बिल्कुल साथ था और वहाँ पर सब कुछ रखा था, सारे गैजेट्स रखे थे और उसको बिल्कुल पंक्चुअल होके नियमित घंटों तक उसको स्टडी करनी पड़ती थी, क्योंकि उसकी माँ मानती थी कि हर दिन निश्चित टाइम पर ही स्टडी करनी बिल्कुल बेटर रहती है। तो ये देखिए मार्गी का जो है ये स्कूल है बिल्कुल उसके साथ, ये कंप्यूटर है, रोबोटिक टीचर है। मार्गी अपने घर के स्कूल के कमरे में जाती है, यहाँ पर वो सब कुछ पहले से ही मौजूद है क्योंकि सब कुछ हर बिल्कुल सही समय पर होता था। और जैसा कि जो मैकेनिकल टीचर था वो उसको सिखाता है सब कुछ मैथ्स के बारे में हर चीज़। और पुराने टाइम में जो था स्कूल के काम के बारे में जो मार्गी है अपने मतलब दिमाग दिमाग में उन विचारों में खो जाती है कि, लेकिन मार्गी को इस बारे में जो था वो बहुत ज़्यादा डाउट हो रहा था। और वो स्टोरी के अंत तक यही मानती है कि बच्चों को स्कूल जाने में, एक साथ जाने में कितना ज़्यादा मज़ा आया होगा, एक ही स्कूल जाने में, एक ही चीज़ पढ़ने में और दूसरों की मदद करने में और एक टीचर से पढ़ने में, हम उम्र के बच्चों से पढ़ने में उनको कितना मज़ा आया होगा, कैसे वो मोहल्ले में एक साथ खेलते खेलते होते थे। तो उस बुक से मतलब वो अपने रूम में बैठी थी, स्टडी रूम में, फिर भी उसका दिमाग इसी बात में था, जैसा कि चैप्टर का नाम है thefuntheyhad, कि मतलब कितना मतलब कि उन्होंने फ़न किया होगा उस टाइम पे और हम नहीं कर पाते। तो इसमें शॉर्ट आंसर जो है, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आप यही जो एग्ज़ाम में आ सकते हैं कि ये जो स्टोरी है इक्कीस सौ सत्तावन के अराउंड जो फ्यूचर है उसके लिए लिखी गई है और एक अनुमान है आपके फ्यूचर का कि कैसे आने वाले टाइम में स्कूल एग्जिस्ट नहीं करेंगे, बुक्स एग्जिस्ट नहीं करेंगी। और जो टॉमी है उसको वो बुक मिलती है बहुत पुरानी अपने घर से, और सब कुछ रोबोटिक है, बाकी इस लेसन में बाकी इतना कुछ नहीं है। तो आपको बस स्टोरी याद होनी चाहिए और स्टोरी के बाद आपको इसके राइटर का नाम पता होना चाहिए। इसके राइटर का नाम है Isaac Asimov. thefuntheyhad, इसके राइटर का नाम है इजाइक एसिमोव। तो नेक्स्ट चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे। Till then bye bye.